नमस्कार किसान भाईयों और मेरे पस्पालकों स्वागत है हमारे इस नए चैनल में जिसका नाम है एग यान फार्म मशीन दोस्तों इसमें हम जो है आपको मशीनों से रिलेटेड पूरी जनकारी देंगे कौन-कौन सी मशीने मार्केट में एविलेबल है और कौन-कौन सी सबसे बेस्ट मशीन है उसके बारे में जनकारी देते हैं दोस्तों तो इस चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर लें दोस्तों आज हम बात करेंगे ऐसी दूद निकालने वाली मशीनों के बारे में जो बहुत ही अपने मार्केट में सबसे बैस्ट है और उनकी जो कीमत है वो बहुत ही वाजिब है दोस्तों तो ऐसी पांच मशीनों के बारे में आज आपको मैं बताऊंगा जो आपके काम आ सकत तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को सुरू करते हैं देश्तो सबसे पहली जो मशीन है वो है स्री देवी मैनवल मिल्किंग मशीन जिसको आप जानते ही हैं कि ये मैनवल मिल्किंग मशीन है यानि कि इसको हम बीना बिजली के बीना कोई उर्जा की खपत के हम इसको चला सकते हैं तो क्योंकि दोस्तों आप जानते ही हैं कि आजकल जो है गौले जो है वहां उची दाम लेते हैं और कभी उनका आना नहीं आना जो है एक परिशानी का सबब बनता है तो दोस्तों इसलिए self dependent होने के लिए आपको ये milking machine तो जरूर रखना चाहिए और बहुत ही कम दाम में जो है emergency use के लिए आपके लिए बहुत अच्छी machine है दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसको बहुत ही इस्तमाल करना इतना असान है simple आप knob को खोलिए और उसके बाद आप manually इसको pump को operate करके इसमें vacuum generate कर लेते हैं और vacuum जैसी generate होता है तो दूद इसमें आपने आप container में आने लगता है दोस्तों दोस्तों इससे पस्वों को कोई भी नुकसान नहीं होता बोला जाता है कि दूद निकानने वाली मशीन का इस्तमालनी करनाची इससे थन खराब होता है ऐसा बिलकुल नहीं है दोस्तों इसको बहुत ही research करके बनाया जाता है दोस्तों ये है स्री देवी की milking manual machine इसकी कीमत दोस्तों साड़े 9000 उपे पड़ेगा और इसका link जो है description में मैंने दे दिया है वहाँ से जाकर आप खरीच सकते हैं और दूसरी machine है गोवर्धन milking machine ये जो है machine operated है दोस्तों ये electricity से चलती है इसके लिए थोड़ी सी उड़जा खपत होती है लेकिन दोस्तों यह किफायती machine है क्योंकि यह मात्र आपको 20,000 रुपे में मिल जाती है और यह जो company है बहुत reliable company है गोवर्धन की बहुत सारे जो है हमारे subscriber ने इसे खरीदा हुआ है और संतूष्ट हैं तो आप भी इसे खरीद कर इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों इसमें जो है power operated होने के कारण बहुत ही जल्दी से machine जो है काम करता है और आपका जो समय की बचत करता है दोस्तों समय पर जो है दूर निकालना भी बहुत जरूरी हो गया है आज कल आप जानते हैं कि अगर कोई भी company दूर्थ खरीती है तो वह जल्दी से जल्दी किसान से दूर्थ चाहती है और उस दूर्थ को वह जल्दी से जल्दी प्रोसेस करना चाहती है तो दोस्तों उसके लिए जो है अगर आपके पास पसुजादा है और आपके पसुजादा दूर्थ देते हैं तो आप जरूर इस गोवर्धन milking machine जो की electrically operated है उसका use करते है दोस्तों जो अगली machine है वो है स्वास्तिक single bucket milking machine यह machine जो है यह भी electricity से चलती है लेकिन दोस्तों इसकी जो power capability है वो जादा है यह जल्दी आपके दूर्थ को निकालने के लिए सक्षम है इसलिए जो है इसकी कीमत थोड़ी उससे जादा है तो दोस्तों यह जो स्वास्तिक single bucket machine है इसमें single bucket आता है और इसमें single cluster है दोस्तों तो इसमें जो है आपको carrier दिया हुआ है आसानी से आप धुला कर इसे किसी भी जो पसु के पास आप ले जा सकते हैं केबल का पूर्णता इसमें बहुत लंबा केबल मिलता है आप उस लंबे केबल से जितने दूरी तक आप इसको ले जा करके आप दूर निकाल सकते हैं इसमें जो है दोस्तों प्रैसर को भी मेजर करने का प्रैसर मेंटेन करने के लिए आपको दिया है कि आपको लगे कि यह 35,000 रुपए की मशीन एक सांद देने के लिए बहुत जादा है तो EMI का आप्शन मैंने पहले ही आपको बताया है कि वहाँ पर जाके आप EMI आप्शन सेलेट कर सकते हैं और आसान गिस्तों में आप इसे खरी सकते हैं दोस्तों और अगली जो चौथी मशीन है वो है स्वास्थिक डबल क्लस्टर मिल्किंग मशीन दोस्तों नाम से कलियर है कि इसमें डबल क्लस्टर यानि कि यह एक समय में दो गाय का पिज़र दूद करने रुपए के आसपास है क्योंकि इसमें double cluster दिया है यह और भी आपके समय की बचत करता है और दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसमें दूद निकालना जो है बहुती आसान है और एक समय में आप दो गायों का दूद निकाल सकते हैं तो दोस्तों आप जो है इसका जो मसीन है इसकी कीमत जादा हो सकती आपको लगेगा लेकिन दोस्तों इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है आप एक बार उप्योग करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यह बहुत अच्छी क्वालिटी का है इसलिए इसकी कीमत जादा ह दोस्तों इसमें double cluster दिया हुआ है लेकिन जो है इसमें bucket single है single bucket कहने का मतलब है एक ही आपको जो cane मिलेगा जिसमें दोनों जो आपके पसू है उनका दूद एक ही container में आएगा इसलिए single bucket और double cluster वाली machine है दोस्तों और अगली जो पांचवी machine है वो है वैंसन की double bucket milking machine है यह double bucket machine है और double cluster वाली machine है दोस्तों यानि कि इसमें दो container आपको दिया जाएगा और दो ठो जो है गाये आप एक साथ में इसमें से दूद निकाल सकते हैं यानि कि आपका जो है समय की और भी जादा budget दोस्तों तो इस milking machine का भी description मैंने link दे दिया है आप महा से जाकर इसे purchase कर सकते हैं तो आप जो है दोस्तों स्वास्ती की double cluster machine खरिश सकते हैं जो की single cane के साथ आती है लेकिन दोस्तों उसमें cane भले single है लेकिन आपको capacity जादा मिलेगी तो ये मेरी राय के हिसाब से अगर आप बोलेंगे तो इसमें से कोई भी दोनों में से एक machine ले सकते हैं दोस्तों आज की व